साथ ले इन चुनावों के नतीजों ने एक बात और साप कर दी है कि यूपी की जनता को और मैं सभी ज्यानियों को कहता हूँ कि देश की भलाई के लिए अब पुरानी गिसी पिटी रेकोर्ड छोड़के देरा ने सिरे से सोचना सुरू की दिया इस देश के लिए बड़ी दुख की बात है मैं स्वयम बहुत दुख अनुभव करता था जब ये ग्यानी लोग यूपी की जनता को सिर्फ और सिर्फ जाती बात के तराजू से तोलते थे जाती बात की दरश्टी से देखते थे मैं समझता हूँ कि उत्तरपदेश के नागरिकों को जाती बात की बाड़ा बंदी में बात करके वे उन जातियों का अपमान करते थे उन नागरिकों का अपमान करते थे पूरे उत्तरपदेश का अपमान करते कुछ लोग ये कहकर यूपी को बदनाम करते हैं कि यहां के चुनाव में तो जाती ही चलती है लेकिन भाईयो भहनो उत्तर पदेश के लोगों ने दिखा दिया है 2014 के चुनाव नतीजे देखें 2017-2019 के नतीजे देखे और फिर 22 में भी देख रहे है हर बार यूपी के लोगों ने सिर्फ और सिर्फ विकास बाद की राजनीती को ही चुना है यूपी के लोगों ने इन लोगों के ये सबक दिया है और ये सबक उनको सिखना होगा यूपी के गरीब से गरीब व्यक्ति ने यूपी में गाउं में रहने वाला वेक्ति हो पढ़ा दिखाओ ये अनपढ़ हो यूपी के हर मद्दाता ने हर नागरिक ने एक सबक दिया है कि जाती की गरीमा जाती का मान देश को जोडने के लिए होना चाहिए देश को तोडने के लिए नहीं होना चाहिए और ये करके दिखाया है चाहर चाहर चुनाव में करके दिखाया है